अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चिकन सलामी बनाने की रेसिपी, जो कि एक बहुत ही Healthy snack है। आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं या फिर आप इसको बहुत से स्टार्टर्स में भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि मैं आपको आगे बताऊँगी। तो चलिए देखते हैं हमें इसको किस तरह से बनाना है। चिकन सलामी बनाने के लिए हम एक फूड प्रोसेसर या फिर मिक्सी का जार लेंगे और इसमें 500 ग्राम बोनलेस चिकन डालेंगे। चिकन को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसको अच्छे से धोने के बाद थोड़ा सा ड्राई कर लिया है। इसको ये गीला नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, यानी कि इसमें पानी नहीं होना चाहिए। अब हमें इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालना है, आधा मुट्ठी के करीब, और आधा मुट्ठी के करीब डालना है पुदीना, और थोड़ी सी हरी मिर्चें डालेंगे इसमें टेस्ट के हिसाब से। तो मैं इसमें दो से तीन हरी मिर्चें डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अब हम डालेंगे इसमें आधे मीडियम साइज़ की प्याज, वन बाय फोर कप के करीब है ये, और एक टीस्पून डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्चें, और एक टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे, और एक टीस्पून डालेंगे लहसुन का पाउडर। अगर आपके पास लहसुन का पाउडर नहीं है तो फिर आप लहसुन का paste भी यूज़ कर सकते हैं। और एक टीस्पून डालेंगे काले मिर्चों का पाउडर, और एक टेबल स्पून मक्खन डालेंगे, जो कि ऑप्शनल है, लेकिन इससे सलामी ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनती है। और बस इतने से सिंपल और बेसिक से Ingredients के साथ हमें इसको ग्राइंड कर लेना है। इसमें बहुत सारे मसाले नहीं जाते हैं, तो आपने देखा ही कितने हल्के मसाले गए हैं इसमें। अब हम इसको एकदम फाइन पीस लेंगे। अब चिकन को मैंने तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया है और यहाँ पर मैंने एक फॉयल पेपर ले लिया है। इसको मैंने स्क्वायर शेप में काट लिया है। अगर आपके पास फॉयल नहीं है तो फिर आप पॉलीथीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें चिकन का एक हिस्सा रखना है और इसको इस तरह से लंबा लंबा सा कर लेना है। और अब हमें फॉयल को इस तरह से फोल्ड कर देना है, अंदर की तरफ दबाकर टाइटली फोल्ड करेंगे इसको, और इसको इस तरह से ऊपर और नीचे से टाइटली पैक कर देंगे, जैसे कि हम टॉफ़ी पैक करते हैं बिल्कुल वैसे ही इस तरह से। बस सेम मेथड से हमने जो चिकन को तीन हिस्सों में डिवाइड किया था, तीनों हिस्सों को हम इस तरह से फॉयल में रैप कर देंगे और इसको टाइटली पैक कर देंगे। अच्छे से टाइटली पैक करेंगे ताकि ये जो फॉयल है ये खुले नहीं। अब हमें इतना पानी ले लेना है जितने में हमारे ये तीनों लॉग्स, जो हमारी सलामी के लॉग्स हैं, वो इसमें डूब जाएं। तो तकरीबन मैंने यहाँ पर डेढ़ लीटर पानी उबाला है और जब पानी में उबाल आ जाएगी तब हम इन तीनों लॉग्स को इस पानी में ड्रॉप कर देंगे। और यहाँ पर पानी में बॉयल आ रही है, अब हमें इसको ढक देना है। और यहाँ पर अब हम गैस की फ्लेम को लो और मीडियम के बीच में कर देंगे और इसको हम 30 मिनट के लिए इसी तरह से पकाएंगे। 30 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे।
लो और मीडियम फ्लेम पर 30 मिनट के लिए मैंने यहाँ पर इसको पका लिया है और यहाँ पर हमारा चिकन अच्छे से अब पक चुका है। तो हमें गैस के फ्लेम को बंद कर देना है और इन लॉक्स को हमें बाहर निकाल लेना है और इसको हम नॉर्मल टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही इसको कट करेंगे। तो जब यहाँ पर हमारे ये पीसेस ठंडे हो जाएंगे तब हमें इनको खोल लेना है। अभी मैं थोड़ी जल्दबाजी में थी तो मैंने इसको बहुत अच्छे से ठंडा नहीं करा है। आप अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा, उसके बाद कट करिएगा, क्योंकि फिर कट करने में थोड़ी सी दुश्वारी आती है। जब ये अच्छे से ठंडा होता है तो अच्छे से कट होता है। तो मैं इसको थोड़े मोटे मोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो और पतला काट सकते हैं, क्योंकि मैं इसको चटनी के साथ सर्व करने वाली हूँ तो मैं इसको थोड़ा सा मोटा कट कर रही हूँ। तो इस तरह से आपने देखा चिकन सलामी बनाना कितना आसान था। बहुत ही आसान इंग्रेडिएंट से बहुत ही इजीली आप घर पर सलामी बना सकते हैं। मैं इसको रूखा सर्व करने वाली हूँ चटनी के साथ, लेकिन आप चाहें तो इसका इस्तेमाल सैंडविचेस के साथ कर सकते हैं, रैप्स में कर सकते हैं, रोल्स में कर सकते हैं, या फिर आप इसको हल्का सा स्टर फ्राई करके भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आप पिज़्ज़ा बना रहे हैं तो पिज़्ज़ा में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पिज़्ज़ा में यूज़ कर रहे हैं तो स्लाइसेस को पतला कट करिएगा। पास्ता वगैरह में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। पास्ता में आप इसके छोटे छोटे क्यूब्स कट कर लीजिएगा और उसको स्टर फ्राई करके इस्तेमाल करिएगा। तो इस तरह से कई तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं। आप सलामी को पाँच से छः दिन के लिए स्टोर करके भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इसको फ्रिज में रखना होगा, किसी भी कंटेनर में रख कर। और अगर आप इसको लंबे टाइम के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आपको इसको फ्रीज़र में रखना होगा। आपको फॉइल पेपर में से इसको नहीं निकालना है, आपको बस इसको ठंडा करना है और डायरेक्टली फ्रीज़र में रख देना है। और जब भी आपको यूज़ करना हो तो फ्रीज़र से निकालिए, इसको थॉ करिए और इसके पतले पतले पीसेस कट करिए और इसको इस्तेमाल कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। Thank you. जाते जाते मैं आपको इसको तोड़कर भी दिखाती हूँ, ये कितने सॉफ्ट इसके पीसेस बने हैं, ये देखें।